दोस्तो आज की इस टाइम में सभी के लिए अधार कार्डे बहुत ही ज़्यादे इंपोर्टेंट डोकुमेंट बन गया है चाहें छोटा बच्चा हो वो या फिर कोई बुजुर्ग हो यानि कि अगर आप किसी भी जगा एपलाई करना चाहते हैं तो आपसे अधार कार्ड की डिमांड की जाती है चाहें वो गौवर्मेंट जॉप का फोम हो या फिर गौवर्मेंट इसकी में एपलाई करना हो या फिर आपके बच्चे का एडविशन हो आप हर जगा पर आपसे अधार कार्ड की डिमांड की जाता है अगर आप किसी बेंक में जाएंगे एकाउंड open कराने के लिए तो वहां पर भी आपसे आधार काड की डिमांट की जाएगी तो ऐसे में अपना कहीं भी नजदीक में एक आधार center खोल कर लाक रूपिय कमा सकते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि भारत में हर किसी नागरिक के पास में एक अधार कार्ड जरूर है और वो उस अधार कार्ड में कुछ न कुछ करेक्शन या फिर कोई नया अधार कार्ड बनवाता ही रहता है तो ऐसे में एक अधार कार्ड अधार कोई सेंटर खोल के आप ठीक ठाक बालिक कमाई कर सकते हैं तो आज की वीडियो हम इन डीटेल जानेंगे दोस्तों के दोवयाज 24 में नया तरीका कौन सा आया है जिसकी मरत से आप अपने अधार सेंटर कोल सकते हैं कहीं भी इसकी साथ पर हम यह भी बात करेंगे कि इसमें आता है और कौन-कौन से एक्विमेंट की हमें नीड होगी और जरूरी डोकुमेंट कौन से होते हैं सब ही चीजे इन डीटेल में बात करेंगे लास्ट में आपको बताओं कि अधार सेंटर लेने के लिए आपको कहां पर जा करके इसके लिए एपलाई करने है ताकि आपको जल्दी जल्दी आपका अधार सेंटर मिल जाए हलो एबरिवन दिशी आलाम एंड यूर बोचिंग टेकनिकल फास्टे वीडिव चैनल सब बात करेंगे कि एक अधार सेंटर ओपन करने के लिए आपको किनकीन चीजों की नीड होगी देखिए सबसे पहले आपको ज इंटरनेट आसानी से ब्राउच कर सके और कुछ मसीन होती हैं जिनका यूज करके आपको अधार काड बनाना है जैसे कि करने के लिए आपके फिंगर पिंट मसीन या फिर इसकेनर और प्रिंटर और मोवाइल फोन और इंटरनेट करनेक्शन यह बहुत ज़्यादा ज़रू उनरो जब्री है अब दोस्तों आधार कार्ट में कौन कौन से काम करता है जैसे कि आपका नयाधार कार्ट बनाना हो गया अधahn को कि अपडेट करनाया है यहां से आप कितने रूपे आसानी से बना सकते हैंidea के जरूरी Question क्या है तो यह depend करता है आपके आपके उपर कि कितने equipments आपके पास old lady है और कितने equipments आपको buy करने है जैसी कि building का खरचा हो गया अगर आपके पास कोई अपनी personal building है तो आप आप है उपन कर सकते हैं तो personal building का जो investment है वो यहां से minus होगा यह पिर आपको rent पर कोई पगेरा लेकर के वहाँ पर अधार सेंटर भी open कर सकते हैं इसी के साथ में आपका machine का खर्चा हो गया internet connection का खर्चा हो गया और जो भी आप equipment buy करने वाले हैं वह हो गया और जो भी आपके documentation complete करने हैं वह खर्चा हो गया यानि कि यह कुल मिला करके दो से तीन लाख रुपे के आसपास यह खर्च बैठता है मैं तो यह समझता हूं कि अगर आप रेंट पर ले कि अपना कोई अधारकाट center खोलते हैं तो यह तो लेक के अंदर अंदर ही आपका सारा काम आसानी से हो जाएगा तो देखिए अधार center open करने के लिए क्या-क्या equipment की जरूरत है वह आप यहाँ पर इस्क्रीन पर देख सकते हैं जिसके laptop या फिर desktop की जरूरत पड़ेगी आपको scanner camera की जरूरत पड़ेगी और अधार operator certificate या फिर अधार supervisor certificate जो की NSEIT की तरफ से provide किया जाता है वो होना आपके लिए जरूरी है उसके बिना आपको अधार center की ID मिली ही नहीं सकती उसके बाद आपके पास fingerprint scanner होना चाहिए और एक GPS ट्रेकर भी आपके पास होना चाहिए इसे के साथ में आपको आपके पास printer scanner और webcam होना चाहिए यह जरूरी equipment है जिनकी आपको नीड पड़ेगी अब दोस्तों यहां पर आप इसक्रीन पर देख सकते हैं कि अधार कार्ट के लिए जरूरी documents कौन कौन से हैं जैसे कि आपके पास अधार कार्ट और बोर्टर कार्ट का होने जरूरी है और एक पुलिस वेरिफिकेशन certificate होता है जो कि online पुलिस की website से ही बन जाता है और एक NACIT certificate और साथ में आपके पास bank BC की ID भी होना जरूरी है कई बार बिना BC के ID के भी है आपको ID password दे रहेते हैं लेकिन यह उपर बाले इतने भी जो भी टोटिन तो आप जैसे इस पर आएंगे तो इसके लिंक आपको मैं जो भी लिंक यूज करूंगा वह आपको वीडियो के दाउनलोड करने या फिर अपडेट करना या फिर पीबीसी अधार कार्ट ओडर करने या फिर अपने अधार कार्ट के स्टेर्श को ट्रेक करने वह सब काम यहां से हो जाते हैं तो उसके बाद में आपको यहां पर आना है है कितने का othentication अधारकाट को हो चुका है कितने की RekyC हो चुके हैं यहाँ पर आपको सारी detail मिल जाएगी अधारकाट के बारे में तो आपको यहाँ पर आना है enrollment तो आपको simple किलिक कर देना है यहाँ पर आपको मिलेगा by state and यूटी एंड बाइजिस्ट्रार्च एंड बाइण ओल्मेंट एजंसी तो यहां पर जितनी भी उप्शन दिये गए हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है बाइण employment Agency उसके बाद आपको जितनी भी Agency अधाare करड़े करा रहे हैं उनकी लेस्ट आपको मिल साइगी काम को करना हो जो कि आपको करना है यहां पर जो भी Agency है यहां पर आप देख सोबने काभिया data management यह एक एगसी है तो यह सभसे ज्यादा अधार कार्ट सेंटर ओपन कराती है इसलिए इसके थो ज्यादा अधार कार्ट बना हुए है यहाँ पर आप दे सकते हैं स्वाथी स्मार्ट कार्ट यह एक कंपनी है तो इसके थो भी बहुत ज्यादा अधार कार्ट बन रहे हैं जिसके थो ज्यादा अधार कार्ट प्रोवाइट करा लिए तो इसी तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं अब आपको करना क्या है यहाँ पर जो भी एजनसी है आपको उस पर जाना है और उसका जो भी नाम है जैसी कि यहाँ पर नाम से हो रहा है उसका नाम कोपी करना है और गूगल में जाना है गूगल में ज कोंट्य के आधार सेंटर की डिल कर सकते हैं अगर ये चुम्पनी नहीं मानती है तो आपको दूसरी कमपणी पॉस्षा करना चोथ के wanna इपन मैं तो यहां तख कहूँ कि पांस से आठ कमपणी के पास इमें आप डाल देजिएगा उसमें से दो company आपको reply जरूर देंगी और उनसे आप contact करके अपने अधार center आसानी से खोल सकते हैं और मैं आपको बता दू कि पहले अधार center सेज़ी के थो मिल जाता था बहुत ही आसानी से लेकिन आप बहुत ज़्यादा टैफ है अधार center लेना अब आपको इन companies के थो करना ही पड़ेगा आपको वीडियो काफी अच्छा लगा वीडियो को लाइक करेंगा कमेंट करेंगा और अभी भी आपको कोई कंफियो जाना है तो आप बेज जीचे को करके कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो करके डारेक्टली मुझे बात कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों मेलते हैं नेक्ट वीडियो में इंटरेस्टी वीडियो के साथ तब तक लिए बाब हैवनाज दे